नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि और अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि तक Pitru paksh रहता है। Pitru paksh पंद्रह दिनों तक रहता है। दिन पितरों के लिए समर्पित होते हैं। इन दिनों में पितरों के तर्पण, श्राद्ध कर्म और आत्मा की शांति के लिए पिंडदान किया जाता है। मान्यता है कि श्राद्ध और तर्पण करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और आशीर्वाद प्रदान करते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2025 में Pitru paksh Shraddh कब है, कब शुरू और कब समाप्त होगा, श्राद्ध की तिथियां क्या रहेंगी और पूजा की विधि क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Pitru paksh के दौरान रोज तर्पण करने का विधान है, लेकिन सर्वपितृ अमावस्या पर तर्पण करने का विशेष महत्व होता है, क्योंकि अमावस्या तिथि प्रमुखता पितरों को समर्पित होती है। लेकिन अगर आप खुद तर्पण नहीं कर सकते तो आप किसी योग ब्राह्मण से तर्पण करा सकते हैं। तर्पण शुरू करने से पहले कुशा की अंगूठी बनाई जाती है। साथ ही कर, साथ ही तर्पण करने वाले व्यक्ति का मुख दक्षिण दिशा में होना चाहिए। तर्पण करते समय काले तिल, सफेद चंदन, सफेद फूल का प्रयोग किया जाता है। इसके पश्चात लोटे में थोड़ा गंगा जल, सादा जल और दूध लेकर उसमें पूरा जौ और काले तिल डालें। फिर कुशी की जूड़ी पर 108 बार जल अर्पित करें, मंत्रों का उच्चारण करें। शास्त्रों में छह प्रकार के तर्पण बताए गए हैं, जिसमें देव तर्पण, ऋषि तर्पण, दिव्य मानव तर्पण, दिव्य पितृ तर्पण, यम तर्पण और मनुष्य तर्पण होते हैं। साल 2025 में Pitru paksh Shraddh की तिथियां इस प्रकार रहेंगी। 7 सितंबर दिन रविवार को है पूर्णिमा श्राद्ध, 8 सितंबर दिन सोमवार को है प्रतिपदा श्राद्ध, 9 सितंबर दिन मंगलवार को है द्वितीया श्राद्ध, 10 सितंबर दिन बुधवार को है तृतीया श्राद्ध और चतुर्थी श्राद्ध, 11 सितंबर दिन गुरुवार को है पंचमी श्राद्ध और महाभरणी, 12 सितंबर दिन शुक्रवार को है षष्ठी श्राद्ध, 13 सितंबर दिन शनिवार को है सप्तमी श्राद्ध, 14 सितंबर दिन रविवार को है अष्टमी श्राद्ध, 15 सितंबर दिन सोमवार को है नवमी श्राद्ध, 16 सितंबर दिन मंगलवार को है दशमी श्राद्ध, 17 सितंबर दिन बुधवार को है एकादशी श्राद्ध, 18 सितंबर दिन गुरुवार को है द्वादशी श्राद्ध, 19 सितंबर दिन शुक्रवार को है त्रयोदशी श्राद्ध और मघा श्राद्ध, 20 सितंबर दिन शनिवार को है चतुर्दशी श्राद्ध और 21 सितंबर दिन रविवार को है अमावस्या। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।